My dear friends, welcome back. Recently Andhra Pradesh government ने अनाउंस किया है कि वो तेरह नया डिस्ट्रिक्ट्स बनाने जा रहे हैं, यानी आंध्र प्रदेश के अंदर प्रेजेंटली जो है वो थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट का कहना है कि हम तेरह डिस्ट्रिक्ट्स और बनाएँगे, यानी अब ट्वेंटी सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स आंध्र प्रदेश के अंदर हो जाएगी। कुछ सालों पहले ही पंजाब ने भी एक नया डिस्ट्रिक्ट्स बनाया था और उसका नाम था मानेरकोटला, राइट। उसके पहले अगर आप देखेंगे तो असम ने भी जो मजूली आइलैंड है, मजूली आपको पता होगा ब्रह्मपुत्रा से घिरा हुआ एक छोटा सा टापू है मजूली आइलैंड, इसको एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाने की बात कही असम गवर्नमेंट ने। इससे पहले तेलंगाना का जब ये हुआ था, फॉर्मेशन हुआ था, तब भी तेलंगाना ने काफ़ी सारे नए डिस्ट्रिक्ट्स बनाए थे। तो इस वीडियो के अंदर हम यही जानेंगे कि जो नया डिस्ट्रिक्ट्स बनाने का जो प्रोसीजर है वो क्या है, क्या पूरा का पूरा फैसला stategoverment के हाथों होता है या फिर पार्लियामेंट या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी कुछ रोल होता है इसमें। नया डिस्ट्रिक्ट्स बनाने का मतलब क्या है समझते हैं। ये मान लो हमारे पास एक स्टेट है, इसके अंदर इतने सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, हम क्या करेंगे कि कुछ नया डिस्ट्रिक्ट्स बनाएँगे। तो भाई नया डिस्ट्रिक्ट बनेगा कैसे? नया डिस्ट्रिक्ट तो तभी बनेगा जब एग्जिस्टिंग स्टेट, जो एग्जिस्टिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो मौजूदा डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उन्हीं में आप कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे। तो मॉडिफिकेशन क्या होगा, मान लो कि गवर्नमेंट ने कहा हम इसको दो भाग में बांट देंगे, छोटा बनाएँगे इसको, तो छोटा बन गया, ये दो डिस्ट्रिक्ट्स बन गया। इसी में बोला कि नहीं, ये दो डिस्ट्रिक्ट जो हैं इसके थोड़ा थोड़ा एरिया मिला के हम एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाएँगे। तो ये भी हो सकता है कि दो डिस्ट्रिक्ट्स का छोटा छोटा एरिया मिला के नया डिस्ट्रिक्ट बना दे। या गवर्नमेंट ये भी कह सकती है कि हम ये तीनों को मिला के यहाँ पर एक छोटा सा नया डिस्ट्रिक्ट बनाएँगे। तो ये सब परमुटेशन कॉम्बिनेशंस हैं जो नया डिस्ट्रिक्ट बनाने में हो सकती है। आप किसी डिस्ट्रिक्ट का बाउंड्री बढ़ा सकते हो, किसी डिस्ट्रिक्ट का बाउंड्री छोटा कर सकते हो, दो या दो डिस्ट्रिक्ट्स को मर्ज भी कर सकते हो। गवर्नमेंट ये भी कर सकती है कि ये नीचे वाला जो दोनों डिस्ट्रिक्ट है इसको हम एक ही डिस्ट्रिक्ट बना देंगे। तो ये सारे जो, अ, परमुटेशन कॉम्बिनेशंस हैं, एरिया को बढ़ाना घटाना, राइट, नया डिस्ट्रिक्ट बनाना, ये सब सब stategoverment के पास होती है। करना क्या होता है stategoverment को, दो तरीका है। या तो stategoverment कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू ये कर सकती है नया डिस्ट्रिक्ट बनाने का फैसला, या फिर stategoverment क्या करेगी कि एक बिल लेकर आएगी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, यानी जो विधानसभा होता है वहाँ बिल लेकर आएगी, बिल जो है पास हो जाएगा, एक्ट बनेगा और नया डिस्ट्रिक्ट बन गया। ये बहुत ही छोटा सा प्रोसीजर है जो होता है नए डिस्ट्रिक्ट बनाने के लिए। सवाल यहाँ पर यह है कि क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का या पार्लियामेंट का कोई रोल होता है? तो जहाँ तक एग्जिस्ट जो स्टेट्स के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करने का सवाल है तो वो एक्सक्लूसिव राइट होता है stategoverment का। ये stategoverment का एक्सक्लूसिव राइट है। एक्सक्लूसिव का मतलब सिर्फ और सिर्फ stategoverment ही ये काम कर सकती है। Central government क्या डिस्ट्रिक्ट्स नया बनाने का कुछ काम कर सकती है? बिल्कुल नहीं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होता है। पार्लियामेंट क्या कुछ कर सकती है?
पार्लियामेंट का भी इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं है, स्टेट को पूरा पावर दिया गया है। एक चीज़ बस याद रखने वाली बात यह है कि अगर डिस्ट्रिक्ट्स का नाम चेंज होता है, अगर नेम चेंज किया जाता है, तो फिर वहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ India का रोल आ जाता है। गवर्नमेंट ऑफ India में जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, यानी गृह मंत्रालय, उससे ये परमिशन लेना होता है stategoverment को अगर किसी डिस्ट्रिक्ट्स का नाम चेंज करना है। या तो नेम चेंज आप डिस्ट्रिक्ट का कर रहे हो या फिर किसी रेलवे स्टेशन का नाम जो उस स्टेट के अंदर है उसका अगर आप कर रहे हैं तो फिर आप मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से परमिशन लेना होगा। एग्जाम्पल, डिस्ट्रिक्ट्स में क्या हुआ, इलाहाबाद, यूपी के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट होता कर रहा था इलाहाबाद, इलाहाबाद का नाम चेंज हो गया, अब वो हो गया है प्रयागराज। तो इलाहाबाद से प्रयागराज बनाने में जो प्रोसीजर अपनाया होगा गवर्नमेंट ने, उसमें मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से परमिशन लेना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप रहा होगा। उसके अलावा रेलवे स्टेशन का भी एग्जांपल उसी से लेते हैं। इलाहाबाद स्टेशन नाम था, इलाहाबाद जंक्शन। अब इसका नाम चेंज हो गया है, उसका नाम हो गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन। तो इसके लिए भी यूपी गवर्नमेंट को निश्चित रूप से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से परमिशन जरूर लेना पड़ा होगा, राइट। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर है जो डिस्ट्रिक्ट्स नए बनाने के लिए stategoverment को फॉलो करने होते हैं। याद रखने वाली बस बात यह है कि stategoverment को फ्री हैंड दिया गया है, वो जैसे चाहे वैसे नया डिस्ट्रिक्ट्स बना सकती है, राइट। एरिया में चेंजिंग करना हो, बढ़ाना हो, घटाना हो, सब stategoverment के पास पावर है। पार्लियामेंट कुछ नहीं करेगी, बस एक जगह पर गवर्नमेंट ऑफ India का मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का इंटरफेरेंस है, वो कहाँ पर अगर नाम चेंज होता है किसी डिस्ट्रिक्ट का। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही, आ, इससे ज़्यादा इसमें और कुछ जानना है नहीं, राइट। तो फिर इस वीडियो के अंदर इतना ही, अपने आप को हम यहीं रिस्ट्रिक्ट करते हैं। Thanks for watching, do like, share and subscribe if you have like this video. Thanks for joining, thank you very much.